हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो के साथ मेरे यूट्यूब चैनल neeru ki rasoi में। तो आज हम फिर से एक हेल्दी सी Recipe बना रहे हैं। आप लोगों को पता ही होगा, हम हमारे चैनल पे बहुत ही कम मसाले में बहुत ही हेल्दी Recipe बनाते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ये बिल्कुल मुफ्त है। तो आज हम बनाएंगे broccoli aalo matar की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी Broccoli को दो तीन बार अच्छे से धोने के बाद काट लिया था। उसके बाद हमने दो medium size के आलू लिए हैं, उनको भी मैंने चॉप कर लिया। एक medium size का टमाटर लिया है, यहाँ पे मैंने frozen मटर का यूज़ किया है, आप चाहें तो वे नॉर्मल मटर भी ले सकते हैं। दो Onion ली है, उनको भी बारीक चॉप कर लिया और दो Green chilli ली हैं। तो हम यहाँ पे हमारी Broccoli को करेंगे बॉयल, ताकि जो Broccoli का कलर है वो सेम टू सेम रहे, वरना जब हम Broccoli पकाएंगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे कुकर में एक गिलास पानी डाल लिया है और हमारी Broccoli डाल ली है। इसको थोड़ी देर के लिए बॉईल कर लेंगे। हमें इसको पकाना नहीं, हमें इसको थोड़ा सा बॉईल करना है ताकि इसकी गंदगी भी साफ़ हो जाए और हमारी Broccoli का कलर भी इन्हेंस हो जाए। यहाँ पे मैंने एक tbsp Salt डाल दिया है और इसको बॉईल होने देंगे। तो यहाँ पे Broccoli अच्छे से बॉईल हो गई, हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं Broccoli का कलर कितना इन्हेंस हो गया। अब हमारी सब्ज़ी बनाते हैं। तो अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली, उसमें दो tbsp Oil डाल दिया है। Oil अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने जीरा डाल दिया है। जीरे को थोड़ा सा भुनने देंगे, गैस को मीडियम कर देंगे। जैसे ही जीरा भुन जाएगा हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो प्याज को हम डाल के अच्छे से मिला देंगे और थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट होने तक इसको भूनेंगे। तो जैसे ही हमारी प्याज थोड़ी सी भुन जाएगी उसके बाद हम इसमें हमारी Green chilli ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से भूनेंगे। तो जैसे ही दोनों चीज़ें अच्छे से भुन जाएगी हम इसके अंदर टमाटर ऐड करेंगे। तो टमाटर ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिला देंगे और इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ हम बहुत ही कम मसाले यूज़ करेंगे। तो हम हाफ tbsp के करीब इसमें Salt डालेंगे। उसके बाद हाफ tbsp हम इसमें Turmeric ऐड करेंगे। एक tbsp हमने यहाँ पे Coriander powder लिया है और एक tbsp Red chili powder लिया है। सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे और टमाटर के साथ हम मसालों को भी पकाएंगे। हम यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीके से सब्ज़ी बना रहे हैं, हमने कोई भी ग्रेवी नहीं बनाई है, तो अच्छे से सारी चीज़ों को पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं और Oil भी छोड़ दिया हमारे मसाले ने। तो अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे और आलू को भी थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, क्योंकि आलू थोड़े से हार्ड होते हैं तो इसको पकने में थोड़ा टाइम लगेगा।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आलू थोड़े से मैशी हो गए हैं, मतलब थोड़े से पक चुके हैं। तो इस टाइम पे हम इसमें Broccoli ऐड करेंगे। तो हम यहाँ पे Broccoli डाल देंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से मिला देंगे और दोनों चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी। उसके बाद हम इसमें मटर ऐड करेंगे, क्योंकि मटर हमने frozen लिए हैं तो उसमें पकने में टाइम नहीं लगता है। तो दोनों को अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पे हमारे आलू और Broccoli दोनों चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। अब हम इसमें मटर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बॉल मटर लिया है, आपको मैंने पहले भी बताया था मैं यहाँ पे frozen मटर यूज़ कर रही हूँ, तो इनको पकने में टाइम नहीं लगता है। हम इसको दो मिनट और पकाएंगे, उसके बाद हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। मैंने इसको एक बोल में निकाल लिया था। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही कम मसाले में हमारी हेल्दी सी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप लोग भी ये Recipe ज़रूर ट्राई करें और comment करके मुझे बताएं कि आप लोगों को ये Recipe कैसी लगी। Thanks for watching my video.